T20 World Cup 2024 में अब तक तीम इंडिया अन्वीटेन रही है रोहित सर्मा की कप्तानी वाली यह टीम अब अपने आखडी लीग मैच में कैनेडा से भीडेगी भारत और कैनेडा का यह मुकाबला सनिवार 15 जून को फ्लोरीडा में होगा चलिए आपको इस मैच की पिच रिपोर्ट दोनों टीमों की संभावित प्लेंग लेवन और एक बेस्ट ड्रेम लेवन फैंटसी टीम के बारे में बताते हैं लेकिन वीडियो सुरू करें उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो फ्लोरीडा के सेंट्रल बोवाड रिजनल पार्क की पिच को आप कुछ हद तक बल्लेवाजी पिच मान सकते हैं बीते दिनों इस मैदान पर कुछ हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिले हैं और यहां का औसत स्कोर 166 रन है तो कुल मिलाकर जो फैंस न्यू यॉर्क की पिच पर लोई स्कोरिंग मैचेज देखकर ठक गये थे उनको एक अच्छा मुकाबला देखने को मिल सकता है हाला कि हाई स्कोरिंग मैच होने के चांसेज तभी हैं जब टीम इंडिया पहले बल्लेवाजी करती है खैर अब चलिए दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग लेविन पर एक एक करके नजर डाल लेते हैं तो भारत के लिए एक बाफिर आपको रोहित सर्मा और विराट कोली ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं तीसरे और चोथे नंबर परक्रमसा रिशाप पंत और सूरे कुमार यादब को एक्षन में देखा जा सकता है आगे आल राउंडर की भूमिका में आपको एक बाफिर सीवम दूबे, हार्दिक पंडिया और रविंद्र जडेजा दिखेंगे अंत में टीम इंडिया के लिए गेंदबाजी की जिम्मेदारी एक बाफिर जस्पृत बूमरा, अर्षदीप सिंग और मुहमस सिराज जैसे गेंदबाजो पर होगी वही कैनडा के लिए एक बार फिर आपको दिलप्रीत वाजबास, सादविन जफर और कलीम सना जैसे क्रिकेटर्स एक्षन में दिखेंगे चलिए अब जानते इस मुकाबले के लिए एक बेस्ट ड्रेम लेवन टीम क्या हो सकती है यानि आपके इन ग्यारक खिलाडियों को चुनकर एक बेस्ट फैंटसी टीम बना सकते हैं तो सबसे पहले आप विकेट कीपर के स्लोट मेरी सबपन्त को रख सकते हैं आगे बैटर्स के लिए आप रोहित सर्मा, विराट कोली, निकोलस और जॉनसन को आजमा सकते हैं आप हार्दिक पंडिया को कैप्टन और डिलन हेलेगर को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं तो ये थी इंडिया वसेज कैनेडा मुकाबले के लिए एक बेस्ट ड्रीम 11 फैंटसी टीम ऐसे ही अन्य वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें